Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम जानेंगे कि बच्चों के लिए जो इंजेक्शंस लगाए जाते हैं उनका डोज का कैलकुलेट कैसे करते हैं और जो ड्रिप लगती है, जो आईवी इन्फ्यूज़न, उसका कैलकुलेशन कैसे करना है। ठीक है, फार्मूलेज के बारे में नहीं बताऊंगा ज़्यादा डिटेल में, क्योंकि फार्मूलेज के लिए ऊपर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, इसमें हम सिर्फ इतना जानेंगे कि भाई क्या टेक्निक होती है, हमको कैसे पता चले कितना एमएल देना है, कितना एमएल ड्रग देना है, कितना एमएल आपको ड्रिप चढ़ाना है। ठीक है, तो देखते रहिए वीडियो को, अच्छा लगा तो लाइक करना वीडियो को, नए हैं हमारे चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें। ठीक है, तो शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे बच्चों के लिए डोज की बात कर रहे हैं तो उससे पहले आपको एक चीज़ क्लियर रखना पड़ेगी। डोज चाहे वो आदमी का हो बच्चे का हो, डोज डोज होता है। ठीक है, सपोज ऐसा नहीं हो सकता है कि आपने आ, जो मैक्सिमम डोज जो होता है किसी भी एक पर्टिकुलर ड्रग का, तो कि आपने टैबलेट का भी दे दिया मैक्सिमम डोज और बचा हुआ आपने एक इंजेक्शन का भी दे दिया, ऐसा नहीं करना है। आपको पता होना चाहिए कि भाई आपने कितने मिलीग्राम का टैबलेट दिया था और बचा हुआ जो मैक्सिमम डोज में से बचा है उसका आप दूसरा किसी फॉर्म में डोज दे सकते हैं। तो डोज डोज रहेगा, चाहे वो आप टैबलेट दो, सिरप दो, इंजेक्शन दो, कुछ भी दो। ठीक है, तो सपोज उदाहरण के लिए मान लेते हैं मैक्सिमम डोज एक आदमी का 2000 है, 2000 मिलीग्राम आप मान लो, तो 500 मिलीग्राम का टैबलेट देने के बाद आप चाहे तो 1500 मिलीग्राम आप किसी दूसरे फॉर्म में दे सकते हैं, चाहे वो इंजेक्शन के फॉर्म में हो चाहे वो सिरप के फॉर्म में हो। ऐसा नहीं करना कि आप 2000 टैबलेट भी दे दो, 2000 इंजेक्शन भी लगा दो, ऐसा नहीं करना। ठीक है, तो बच्चों की बात कर रहे हैं यहाँ पे हम, तो बच्चों के केस में क्या होता है, अधिकतर यंग का फॉर्मूला चलता है, यंग का फॉर्मूला चलता है। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, बहुत डिटेल वीडियो बनाऊंगा, तो वो जरूर देखना आप। इतना अभी आप समझ लो कि कोई भी ड्रग हो जब इंजेक्शन की फॉर्म में आता है तो आपको पता होता है कि इसका पर केजी बॉडी वेट क्या डोज है। ये नहीं पता चलता तो आप बुक्स में देख सकते हैं, बुक्स में देख सकते हैं, गूगल कर सकते हैं। मेरे वीडियोस में हर ड्रग के बारे में बताता हूँ कि ये जो ड्रग है इतने मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से चलता है। ठीक है, तो इतना तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, उदाहरण के लिए अपन मान लेते हैं कि आपको पता है कि आपको ड्रग का एक पर केजी बॉडी वेट पता है, क्योंकि जो यंग का फॉर्मूला होता है बच्चों में जो चलता है पीडिया पीडिया में, तो वो वेट के ऊपर ही डिपेंड है, वेट और एज। ठीक है, तो यहाँ पे अपन एग्जाम्पल मान लेते हैं अमिकासिन का इंजेक्शन। अमिका इंजेक्शन जो होता है अमिकासिन का, उसका डोज जो होता है 15 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट होता है। तो 15 मिलीग्राम पर पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से तो ये हो गया कि अगर बच्चा एक किलो का है तो उसको आप 15 मिलीग्राम लगा सकते हैं अमिकासिन का इंजेक्शन, वो भी पर डे का है, 15 मिलीग्राम पर केजी पर डे।
एक किलो का बच्चा पंद्रह मिलीग्राम लगेगा। सुबह लगा दो साढ़े सात, शाम को लगा दो साढ़े सात, डिवाइड करके लगा सकते हैं, ठीक है, या लोडिंग डोज के हिसाब से पंद्रह मिलीग्राम पूरा लगा सकते हैं। तो ये होती है टेक्निक, ठीक है। तो पंद्रह मिलीग्राम अपन को पता है। अब सपोज मान लो बच्चा है कितना, दस किलो का, तो उसमें कितना लगेगा, उसमें लग जाएगा लगभग लगभग डेढ़ सौ मिलीग्राम, ठीक है। तो दस किलो का बच्चा है, लगभग लगभग दो तीन साल के जो बच्चे होते हैं उनका वजन इतना ही रहता है, ठीक है, दस बारह किलो। तो अपन मान लेते हैं दस किलो का बच्चा है, आपको अमिकासिन लगाना है, तो क्या करेंगे, दस किलो में पंद्रह का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो क्या निकल के आएगा, डेढ़ सौ मिलीग्राम। तो डेढ़ सौ मिलीग्राम आपको अमिकासिन लगाना है। अब इतना तो सबको पता होता है कि भाई ये हमारा डोज है, लेकिन अब सिरिंज में से दवाई कैसे भरें कि एक्यूरेट डेढ़ सौ मिलीग्राम में जाए। इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है आ, कि क्या होता है कि आ, जो एम्पुल होता है चाहे बॉयल हो, उसका एक क्वांटिटी है, उसके अंदर लिक्विड कितना भरा हुआ है उसकी क्वांटिटी फिक्स होती है कि वो थ्री एम एल हो सकता है, फाइव एम एल हो सकता है, टू एम एल हो सकता है। लेकिन उस two M L, three M L, five M L के अंदर ड्रग कितना है, वो ढाई सौ मिलीग्राम हो सकता है, पाँच सौ मिलीग्राम हो सकता है, जो भी वटेवर। तो यहाँ पे हमें एक करेक्ट वॉल्यूम निकालना, करेक्ट क्वांटिटी निकालनी है कि डेढ़ सौ मिलीग्राम ही पहुंचा। तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है, इसमें आपको क्या करना है, थ्री एम एल जो होता है, मतलब एक्चुअल में जो डोज है क्वांटिटी, उसमें आपको उसी के कंपोजिशन में आपको डिवाइड करना है, और जो चीज़ निकल के आएगी उसमें आपको उसका जो बच्चे का डोज देना है, जो अपन को डेढ़ सौ मिलीग्राम, उसको आपको गुणा कर देना है। तो क्या करेंगे अपन यहाँ पे जीरो पॉइंट मान लेते हैं उदाहरण के लिए तीन एम एल का वायल है, तीन एम एल का, पाँच एम एल का, जो भी अपन उदाहरण मान रहे हैं पाँच एम एल का वायल। तो पाँच एम एल का वायल है, उसके अंदर कितना ढाई सौ मिलीग्राम है, तो क्या निकल के आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो एट, ठीक है। और उसमें अपन को क्या बच्चे का डोज जो डोज देना है उसका गुणा करना है, तो डेढ़ सौ मिलीग्राम देना है, ठीक है। तो उसको आप मल्टीपल कर दीजिए, तो क्या निकल के आएगा वन पॉइंट टू एम एल, ठीक है। तो वन पॉइंट टू एम एल अगर आप भरते हैं तो आपके हाथ में एक परफेक्ट डोज आ जाएगा किसी भी दस किलो के बच्चे के लिए, ठीक है। तो ये हो गया क्या यंग के फॉर्मूले के हिसाब से आपको इंजेक्शन भरने का तरीका। अब बात करेंगे आईवी फ्लूइड्स के बारे में कि बच्चों को बॉटल चढ़ाते हैं तो कैसे उसको काउंट करना है, कैसे डोज का कैलकुलेशन करना है। देखो छोटे बच्चे होते हैं उनको बॉटल कब चढ़ती है, या तो उनको पानी कमी हो जाती है, डिहाइड्रेशन हो जाता है, लूज मोशन होते हैं, या किसी तरह की कमजोरी हो जाती है, बच्चों के हाथ पाँव वगैरह झटकते हैं, तब उनको बॉटल चढ़ाना रहती है। या किसी तरह का कोई एंटीबायोटिक ड्रग दे रहे हैं तो भी एनएस वगैरह मिक्स करके दिया जाता है। तो हमेशा याद रखो छोटे बच्चे जो होते हैं उनका भी डोज जो है डिपेंड वेट पर ही करेगा, बट हर एक कंडीशन में नहीं होता है। ऐसा हो सकता है कि सेम वेट के बच्चों को अलग अलग डोज दिया जाए, क्योंकि मैंने आपको बता दिया डिहाइड्रेशन में अलग होगा और नॉर्मल कंडीशन में अलग होगा। तो यहाँ पे छोटे बच्चों के लिए जो डोज चलता है उसका फॉर्मूला होता है होल्ड हॉलीडे एंड सैगर फार्मूला चलता है यहाँ पे। अभी जो हॉलीडे एंड सैगर फार्मूला है इसके अनुसार क्या होता है कि तीन से लेके दस किलो का बच्चा अगर है तो उसका जो डोज रहेगा 100 एम एल पर के जी रहेगा, ठीक है। 100 एम एल पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से पर डे का रहेगा। तीन किलो से लेके दस किलो तक का बच्चा है, चाहे वो चार किलो, पाँच किलो, सात किलो, आठ किलो, कोई भी, hundred M L पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से दिया जाएगा। तब इसमें जाहिर सी बात है अगर बच्चा पाँच किलो का है तो पाँच सौ एम एल हो जाएगा। बच्चे का वजन पाँच किलो है तो क्या हो जाएगा, पाँच सौ एम एल आई वी फ्लूइड। तो ये पाँच सौ एम एल पूरा इकट्ठा नहीं लगाना, ये मैंने बताया पर डे का है, चौबीस घंटे का है, तो इसको डिवाइड करके चढ़ाया जाता है। चौबीस घंटे का है तो एक घंटे का कितना निकलेगा, अगर इसको आप करते हैं तो इसका नॉर्मल से आप डिवाइड कर दो पाँच सौ एम एल में, पाँच सौ में चौबीस का डिवाइड कर दो तो क्या निकल के आएगा, ट्वेंटी एम एल। तो वो छोटा बच्चा है, पाँच किलो का वजन है, तो उसको एक हर घंटे आप ट्वेंटी एम एल चढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम डोज पूरे दिन भर का। तो ट्वेंटी एम एल पर घंटा, ठीक है, हर घंटे ट्वेंटी एम एल, बीस एम एल चढ़ा दो तो क्या होगा, उसकी बॉडी में धीरे धीरे चौबीस घंटे तक पूरा पाँच सौ एम एल पहुँच जाएगा, ठीक है। तो ये होता है। और इसके लिए क्या होता है कि अब कन्फ्यूज़न होता है कि ये ट्वेंटी एम एल कैसे काउंट करें, तो छोटे छोटे बॉटल्स आते हैं, उनमें आप ट्वेंटी एम एल भर दो तो चढ़ा दो तो बेफिक्र हो जाते हैं। इन्फ्यूज़न पंप होते हैं, उनमें सेट कर दिया जाता है ट्वेंटी एम एल का, तो उनसे हो जाता है। इन्फ्यूज़न पंप नहीं है, छोटा बॉटल नहीं है, Pediatric बॉटल इन्फ्यूज़न बोलते हैं जिसे, वो नहीं है, तो कुछ नहीं करना, आपको ड्रॉप्स को काउंट करना है कि भैया जो बूंद गिरती है एक मिनट में, छोटे छोटी बूंदें साठ गिरती हैं, छोटी छोटी बूंदें साठ गिरती हैं। एक बार आप काउंट कर लो, एक आइडिया लग जाएगा। बड़ी बड़ी बूंद ट्वेंटी गिरती हैं, बीस बड़ी बड़ी बूंद गिरती हैं एक मिनट के अंदर। तो कुछ नहीं करना अपन को, नॉर्मल सा अगर बच्चे का वजन पाँच किलो का है, इन्फ्यूज़न देना है तो आपको ट्वेंटी एम एल देना है, तो बीस मिनट के अंदर आप इसको दे सकते हैं, क्योंकि एक मिनट में साठ ड्रॉप गिरेंगी। अब इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे कि भैया कि बीस एम एल में साठ बूंद होंगी कि नहीं होंगी, कितनी देर में होंगी, तो आपको ट्वेंटी में लेना, बीस मिनट में आपको साठ मिनट का गुणा करना है, साठ बूंदों का गुणा करना है और उसका डिवाइड भी साठ से कर देना है। बीस मिनट बीस बूंद डिवाइड बाय एक घंटे का साठ मिनट, तो क्या निकल के आएगा, बीस मिनट, ठीक है। तो बीस मिनट आपको बॉटल चढ़ाना, वो लगभग लगभग बीस एम एल ही जाएगा अगर वो साठ बूंद गिरती हैं तो, ठीक है। तो ये होता है क्या, इन्फ्यूजन पंप नहीं होने पर ये टेक्निक अपनाई जा सकती है, ठीक है। तो ये तो थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें आपको एक नॉर्मल सा आइडिया लग गया, लेकिन अब नेक्स्ट वीडियो में अपन जानेंगे कि यंग का फॉर्मूला क्या होता है, क्लार्क का फॉर्मूला क्या होता है, फ्राइड का फॉर्मूला क्या होता है, और, और जो सायरप होता है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए घर में किस तरह से आप देसी जुगाड़ से आप डोज कैलकुलेट कर सकते हैं। कई माँ बाप को कंफ्यूज होता है आ, कि कितना दवाई हमने दे दी है बच्चे को एम एल से, उनको टीस्पून समझ समझ में नहीं आता है, तो ये भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और नए अपने चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। तो मैं हूं शिवम, आप देख रहे थे gyanear the medical channel. मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।